हम आज आधी कामरत महोस्तों बना रहे हैं तो पिछले 75 सान में देश के लिए जीने मरने वाले, देश की सुरक्षा करने वाले, देश के संकल्पों को पूरा करने वाले, जाए सेना के जमान हो, पुलीस के करमी हो, शासन में बैटे हुए बुरक्रेश हो, जन प्रतिनीती हो, स्थानी अस्वराज की संस्ताओं के, शासक प्रशासक रहे हो राज्यों के शासक प्रशासक रहे हो केंद्र के शासक प्रशासक रहे हो 75 साल में इन सब के योगजान को भी आज स्मरन करने का आउसर है और देश के कोटी-कोटी नागरिकों को भी जिनोंने 45 साल अनेक प्रकार की कढ़िनाईयों के बीच भी देश को आगे बढ़ाने के लिए अपने से जो हो सका वो करने का प्रयास किया है मेरे प्यारे देश वाचियों 45 साल की हमारी यात्रा अनेक उतार चड़ाव से भरी हुई है सुख दुख की च्छाया मंडराती रही है और इसके बीच भी हमारे देश वाचियों ने उपलब्दिया की है पुर्शार्थ किया है हार नहीं मानी है संकल्पों को ओजल नहीं होने दिया है और इसलिए और ये भी सचाई है कि सेंकडों सालों के गुलामी के कालखन ने भारत के मन को भारत के मानवी की भावनाओं को गहरे गाव किये थे गहरी चोटे पहुचाई थे लेकिन उसके भीतर एक जिद्द भी थी एक जिजी विशा भी थी एक जुदून भी था एक जोम भी था और उसके कारण अभावों के बीच में भी उभास के बीच में भी और जब आज हादी का जंग अंतिम चरण में था तो देश को डराने के लिए निराज करने के लिए हतास करने के लिए सारे उपाई किये गए अगर आजादी आई अंग्रेश चले जाएंगे तो देश तूट जाएगा बिखर जाएंगे लोग अंदर अंदर लड़कर के मर जाएंगे कुछ नहीं बचेगा अंधकार यूग में भारत चला जाएगा नजाने क्या क्या आशंका इव्यक्त की गई थी लेकिन इनको पता नहीं था यह हिंदुस्तान की मिट्टी है इस मिट्टी में वो सामर्थ है जो शांसकों से भी परे सामर्थ का एक अंतर प्रभार लेकर के जीता रहा है सद्यों तक जीता रहा है और उसी का परणाम है हमने क्या कुछ नहीं गेला कभी अंद का संकड गेला कभी यूद्व के शिकार हो गए आतंगवाद ने दगर दगर चुनोतियां पैदा की निर्दोष नागरिकों को मौत के घात उतार दिया गया छद्ब युद्व चलते रहे प्राकृतिक आपदाएं आती रही सभलता विपलता आशा निराशा न जाने कितने पड़ाव आए हैं लेकिन इन पड़ाव के बीज भी भारत आगे पड़ता रहा झाल